दोस्तो कुख्याद गैंक्स्टर लॉरेंस बिस्नोई मंडोली जेल में बंद है और वो वहीं से ही गैंग को ओपरेट कर रहा है उसी का दूसरा साथी गोल्डी बराड है जो कि कैनाडा से गैंग को ओपरेट कर रहा है वहीं लॉरेंस बिस्नोई का भाई अनमोल बिस्नोई व लेकर एक बड़ी खबर निकल कर सामने आई है तो बताते हैं आपको पूरी जानकारी वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तो देश के नए डाउन लॉरेंस बिस्नोई के भाई अन्मोल बिस्नोई को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने लॉरेंस बिस्नोई के भाई अन्मोल बिस्नोई के बहद करीबी गेंश्टर को गरबतार किया है कि अन्मोल बिस्णोई फिलाल कैलिफॉर्णिया में गोल्डी ब्राड के साथ रह रहा है पूंस्तांच में आसे सर्मा ने खुलासा किया कि अन्मोल बिस्णोई कैलिफॉर्णिया के पहले गोल्डी ब्राड के साथ ही कैनाडा में छेपा हुआ था आसे सर्मा लगातार सिंगनल एप के जरिये कैलिफॉरनिया और कैनाडा में अनमोल विस्नुई से बात कर रहा था आसे सर्मा मुशेवाला हत्यकांड के एक आरोपी कपिल पंडित का भाई है कपिल पंडित और लॉरेंस गैंग के लिए सूटर मुहयक कराने लोजिस्टिक सपोर्ट और उनके रुकने खाने पीने का इंतजाम जेल के बाहर से आसे सर्मा ही समालता था हाल ही में लॉरेंस के भाई अनमोल विस्टोई ने खुद कैई बार आसे सर्मा को कॉल करके संलाइट कॉलोनी इलाके के बिल्डरों से उगाई करने का टास्क भी दिया था इसके बाद आसिस सर्मा के सहयोगी एक बालिक और दो नावालिकों ने मिलकर सनलाइट कॉलोनी इलाके में ताबर तोड फाइरिंग की थी इस मामले में क्राइम ब्रांच ने हरें जो खुद सोसल मीडिया के जरिये लॉरेंस विसनोई गैंग से जुड़ा हुआ था और दो नावालिक जो लॉरेंस के करीबी संपत नहरा के गाओं के रहने वाले हैं उनको पकड़ा था इसी मामले में आसिस सर्मा के भी गिरपतारी हुई है दोस्तो आसिस सर्मा ने पूंस्तांच में खुलासा किया है कि वह एक बार राजस्तान में पुलिस कस्टेडी में लॉरेंस विसनोई से भी मिल चुका है सनलाइट कॉलोनी फाइरिंग मामले में ही कल क्राइम ब्रांच लॉरेंस विसनोई को अपनी कश्टेडी में लेने जा रही है आसिस सर्मा मूसेवाला हत्याकांड के आरोपी कफिल पंडित का बाई है कफिल पंडित का नाम हाल ही में बाहू बली विकास सिंग और लॉरेंस कनेक्शन में भी सामने आया था फिलाल कफिल पंडित राजस्थान में जेल में है और आसिस सर्मा तिहाड जेल में बंद है तो दोस्तो इस प्रकार मुसे वाला हत्याकांड के आरोपी कपिल पंडित के बाई ने पुलिस पूंस्तास में अनमोल बिस्नोई के बारे में बताया है लेकिन इसमें कहां तक सच है और कहां तक जूट है इस बात का तो पुलिस जांच के बाद ही पता चलेगा लेकिन हाल ही यही खबर निकल कर सामने आ रही हैं तो दोस्तों आप क्या सोचते हो लॉरेस बिसनोई के बाई अनमोल बिसनोई को लेकर कॉमेंट सेक्षन में अपने राय जरूर दें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लि